Hey guys, Microsoft Excel क्या है, इसका क्या यूज है आप सभी लोग अच्छी तरह जानते ही होंगे, क्यों? और आपको भी थोड़ा भूत Microsoft Excel यूज करना तो आता ही होगा, लेकिन क्या आप भी उन में से एक हो, जो ज्यातर Microsoft Excel इस्तमाल करते हो, तो यहां मैं कहना चाहूंगा, गलत बात है, तो ऐसे मैं आपको Microsoft Excel के जितने भी important shortcut keys है, उन सभी के बारे में जरूर पता होना चाहिए, य जैसे लोगों को लगेगा, यस, वाकवी में आपको Microsoft Excel के बारे में काफी ज्यादा knowledge है, तो जानने के लिए वीडियो लास्ट तक देख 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 लिए, हमीशा की तरह, आपका स्वागत है, Microsoft Excel में कई सारे shortcut keys है, एक नहीं, दो नहीं, बहुत सार लेकिन उन सभी में से चुनकी है, मैंने कुछ selected ही shortcut keys को select किया है, जो आप Microsoft में इस्तेमाल कर सकते हैं, और इन सभी को मैंने कुछ category में, कुछ parts में divide किया है, जिसमें सबसे पहला जो part आता है, वो आता है basic skills, जिहाँ यानि की basic shortcuts, यहाँ पर Microsoft में कुछ basic shortcuts है, जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, जैसे कि आप file को कैसे save कर सकते हो, इसके शौटकट क्या है, जो भी action लिया, उसे कैसे आप undo कर सकते हो, कैसे redo कर सकते हो, कैसे यहाँ पर आप file को save कर सकते हो, यह जो सारे shortcut keys है, वो आपको पता होना चाहिए, तो Microsoft Excel basic में, जो सबसे परा shortcut की आता है वो आता है, Ctrl N, जिहां, इसकी मतद से अगर आपको को एक नया workbook open करना है, कई लोग होते हैं, नया workbook open करने के लिए simple सा file पे click करते है, उसके लिए new पे जाते है, और इसके बाद जो भी file है, उसे select करना होता है, उसके बाद आपको एक नया workbook open हो जाता है, लेकिन यहाँ प आप एक्सल फाइल में किसी भी तरह के existing जो भी Excel फाइल आपने सेव कर रखा या फिर जो भी recent फाइल है, अगर आप उन्हें open करना चाते हैं, तो simple सा आप अपने keyboard में Ctrl O दबाएंगे, तो वहाँ पर जो Excel फाइल है, जो existing Excel फाइल है, वो open हो जागा, उसके बाद आप किसी पर प्रेस करें Ctrl S, जैसे आप Ctrl S प्रेस करेंगे, तो save as open हो जागा, उसके बाद आप इस फाइल को, जहाँ पर भी save करना चाहते हैं, वहाँ पर आप save कर सकते हैं, इसके अलाब कई बार आप चाहते हो, कि आप जिस भी Excel पर Microsoft Excel sheet पर काम कर रहे हो, आप चाहते हो उसे बंद क करना, उसे close करना, तो यहाँ पर आप cross करते हो, लेकिन इसके पर आप एक shortcut की इस्तिमाल कर सकते हो, जिसका नाम है Ctrl W, जैसे यह आप अपने keyboard पर Ctrl W प्रेस करेंगे, तो यहाँ पर आपको जो file है, वो save as option आजागा, तो आप अगर save करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं, इसके औ सारे basic skills थे, basic shortcut keys थे, जो हर जगे इस्तिमाल कर जाता है, और आपको इन सभी के वारे में पहले से ही पता होगा, लेकिन अब मैं आपको जो Microsoft Access shortcut keys बताने बाला हूँ, यह बहुत ही useful है, और बहुत ही कम लोगों को बता है, जिसका नाम है, तैप की बीच में switch करना, जिहां, Microsoft Access यहां पर अगर मैं आप से कहूं कि आपको home से insert में जाना है, तो आप simple सा mouse का इस्तिमाल करोगे, लेकिन इहां पर इसकी जगह पर आप shortcut keys का यह भी इस्तिमाल कर सकते हैं, यहां पर कई सारे shortcut keys है, जिनकी मतद से आप tab की बीच में switch कर सकते हो, तो अभी आप फिलाल देख सक यहां पर shortcut keys का इस्तिमाल कर सकते हो, for example, यहां पर आपको सबसे पहले file menu को open करना, यानि file tab को open करना, तो यहां पर आप simple सा अपने keyboard पे alt F प्रेस करेंगे, तो जो file tab है, वो open हो जाएगा, जैसा कि आप देखे सकते हैं, next shortcut की आता है, जिसका नाम है alt H, इसकी मतद से अगर आ alt H, तो यहां पर आप home पे आ जाओगे, ठीक है, इसके बाद अगर आपको insert tab में जाना है, तो simple सा insert tab के लिए alt प्रेस करो, और n प्रेस करो, इसी तरह अगर आपको page layout पे जाना है, तो यहां पर आप alt दवा के P दवा देजे, तो आप page layout पे चले जाएगे, इसी तरह अगर आपको formula पे जाना है, तो formula पे जाना के लिए, आप simple सा alt प्रेस करके M दवा देना, तो आप formula पे पहुंचागे, तो data के लिए जो shortcut की है, वो है, alt A, यहां पर review tab के लिए alt R, और view tab के लिए, आपको यहां पर simple सा alt और W प्रेस करना है, next shortcut की आता है, आपको excel seat है, जो cell है, उस आपको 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 आपक मुवफ करने के लिए इसे एक याप इनध और एक डूसरे से एक सब्सक्तार के है जो इसे इसे एक दूसर से इसे ऐह चाहिए करता है अगर मैं tap प्रेस करता हूँ, देखे एक चल से दूसरे चल में चाहरा है अगर आपको वापस आने के लिए शॉटकट की शिफ्ट प्लस टैप अब वापस आएंगे और अगर आगे वढ़ना तो आप सिंपल सा tap प्रेस करेंगे पीछ आप प्रेस करेंगे प्रेस करेंगे इसके नुक साले के लिए शॉटकट के लeए aquest उग इन इसके लिए छोड़ने का में तूसरे आता है इसके लिए सेलक करने के लिए मैं चिल में कुछ डेटा को सेल्ट को सेल्ट करता हूं इस और पर इसकाव सब्साइट स्यूंगर कर्यों और अब यहां पर के जगे इस च然 एक चेल चाहरें यहां पर आपके पार से इक कूछँ गारना काथ अब ग्साइस आप यहां से लेके इस इतने भी डेटा आ उसका ना चाहते हैं तो यहाँ पर simply आप shift प्रेस करिए और उसके बाद यहाँ पर जो भी arrow राइट साइड का जो भी arrow है उसे प्रेस कर दीजे देखिए इन सभी चीजों के लावा माल लीजेए यहाँ पर आपको जितने भी यहाँ से लेके इन सभी डेटा को आपको इस राव में जितने भी डेटा है उन सभी को एक साथ से लेकरना है तो यहाँ पर simple सा इसे select कर लीजिए और इसके बाद अपने keyboard पर प्रेस कर दीजिए इन सभी चीजों से हटके आपको पूरा यह वरकशीट ही सिलेक्ट करना है तो यहाँ पर simple सा control-a दबादेजे जो पूरा वरकशीट है वो सारा का सारा से लेक्ट हो जाएगा इन सभी चीजों के बाद next important चीज आता है जो कि बहुत ही important है जिसका नाम है formatting cells अगर यहाँ पर आपको जो भी cells है उन्हें design करना है color देना है border देना है या फिर इसमें जो भी text लिखा हुआ उसे bold करना है italic करना है अंडरलाइक करना है तो यहाँ पर आप simple सा mouse का यहाँ पर bold करना है मतलब जो भी text लिखा हुआ इसे bold करना है तो mostly लोग क्या करते हैं simple से select करते हैं home पे जाते हो यहाँ पर तो देखिए जो टेक्स्ट है वो बोल्ड हो गया लेकिन इसकी जगे पर आपको shortcut की इस्तेमाल करना है तो आप simple सा shortcut की इस्तेमाल कर सकते हैं उस टेक्स्ट पर यहाँ पर click कर लीजे एक बार और इसके बाद ctrl b प्रेस कर दीजेए देखिए जैसी ctrl b प्रेस करेंगे जो text वो बोल्ड हो जाए इसके लाबर यहाँ पर माल लीजिए आपको जो text है वो italic करना है मंigor pourquoi me lesser of our पर चरुछ जो तो हम गहिसा यूश्ट राs इसा अंड दो जबढ़ो सहाए जीडाड वह जबे दावा तो जुति era इसकीह नेवह छॉट कट और तो कलर के अगर आपको किसी शैटंपल अगर आप seems अधिक करोगे। आप समय के आप एपले पेशेट्न डिदा में करना तो स्वाइप काना में आप व्रशक लोग्ग्राइज थाए-पैद में पिछड़ unikन श वह चांट शखी करें अगर आप यहां पर किसी भी डेटा के बीच में जो भी बॉर्डर है वो आड़ करना चाहते हैं तो यहां पर सिंपल सा आप अल्ट एच और भी प्रेस करेंगे तो यहां पर जो भी बॉर्डर का मैन्यू है वो ओपन हो जागा इसके बाद यहां पर आप देखिए कोई सभी सिलेक कर सकते हैं तो सभी जगह पर जो बॉर्डर है वो सिलेक्ट हो गया इसके बाद नेक्स शॉटकट कि आता है वो भी बहुत यूसफुल है मालीजे यहां पर जो भी डेटा आपने सिलेक कर रखा है इन सभी को आपको आउटलाइन देना है एक सिंगल लाइन का मतलब आपको चारो तरफ बार्डर बनाना है तो यहां पर इसके लिए एक शॉट शॉटकट कीज की मतलब से कैसे आउटलाइन करते है यह सारी चीजे आप आपने बहुत आसनी से सीख लिया इन सभी चीजों के बात यहां पर एक और चीज सबसे इंपॉर्टन आता है वो यह है कि कई बार आपने देखा होगा जो भी एक्सेल सीट होती है वहां पर आपको जो भी सिस्टम का current date है वो आड करना होता है तो इसके लिए shortcut की क्या है यह भी आपको जरूर पता होना चाहिए तो आइए यह भी सीख लेते हैं फर एक्सेल सीट है तो यहां पर आपको जो भी current date है system का वो आपको यहां पर आड करना है ठीक है मालीजे हो लिगे यहां पर कीबोर्ड पर प्रेस करूगा। और सब्सक्राइं, तो उत्रेक्स्था करने के लिए train सब्सक्राइं उत्नित पुल्द खीज के सुंहाखन होगा। अगर आपको इस भाद चाइड करना है जो उत्रेक्षा भुर्ण कर ऊट्रेक्स्था पाइड कर गापकर कर सकते हैं I hope आपको विडियो पसंद आया होंगा और इससे आपको कुछ सीखने को मिला होगा तो इसी भात पे वीडियो को अब तक लाइक किरा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना यह बिल्कुल free है और bell icon पे जरूद आवाना तक ही मैं जब भी कोई नए वीडियो अप्लोड करूँ इसी तरह के तो उसकी जानकरी आपको सबसे पहले मिल सेके तो मिलता हूं मैं आपको एक और interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए goodbye